अस्सलाम वालेकुम my viewers, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे Ramzan स्पेशल में fruit salad, जो कि Ramzan में बहुत ही पसंद किया जाता है। तो चलिए देख लेते हैं इसको किस तरीके से बनाते हैं। हमने यहाँ लिया है 500 ग्राम दूध, ये फुल फैट दूध है, आप कोई भी ले सकते हैं। और थोड़ा सा हम इसमें से बचा लेंगे। तो दूध को उबलने के लिए हम रख देंगे। जो हमने बचाया हुआ दूध था उसमें हम डालेंगे कस्टर्ड पाउडर। मैंने यहाँ मैंगो कस्टर्ड पाउडर दो चम्मच लिया है। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है fruit salad में। तो आप इसमें कस्टर्ड पाउडर मैंगो फ्लेवर का ही ऐड करें। तो हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, इसमें लम्स नहीं होने चाहिए। देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, दूध में उबाल आ चुका है। उसके बाद हम ऐड करेंगे चीनी। मैंने यहाँ छः चम्मच शक्कर ली है, परफेक्ट मेजरमेंट है। तो आप इसी तरीके से ऐड करें। और अगर आप थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद करती हैं तो एक चम्मच एक्स्ट्रा का ले लें। तो इसे मिक्स कर लेंगे दो मिनट के लिए। उसके बाद हम ऐड करेंगे जो हमने कस्टर्ड पाउडर का घोल बनाया था उसे हम डाल देंगे और उसे हम फटाफट से चला लेंगे। हमने मीडियम फ्लेम कर दिया है। दूध को हमें अच्छे से एक उबाल आए तक पका लेना है। और आप देख सकते हैं कितना थिक हो गया है ये। तो बस हमें एक ही उबाल लाना है और गैस को कर देना है बंद। और उसके बाद हम ठंडा होने के लिए रख देंगे फ्रीज़ में। उबाल आ चुका है, इसे हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। देखिए एक कलाक हो चुका है और हमने फ्रिज से इसे बाहर निकाल लिया है और ये काफ़ी थिक भी हो चुका है। मैं आपको चम्मच से बताती हूँ, आप देख सकते हो ऊपर की परत भी आ गई है। तो ये कितना थिक है और ये परफेक्ट है हमारे जो fruit salad के लिए, इतना ही हमें थिक चाहिए। तो हमने यहाँ लिया है कुछ फ्रूट्स, इसे हम कटिंग कर लेंगे। देखिए मैंने फ्रूट को कटिंग कर लिया है। अब हमें इसे कस्टर्ड में ऐड करना है। आप ये बात का ध्यान रखें कि हमें जिस वक्त कस्टर्ड में ऐड करना है फ्रूट को, उसी वक्त हम फ्रूट की कटिंग करें। तो हम सारे फ्रूट ऐड कर देंगे। आप कम ज़्यादा फ्रूट की क्वांटिटी कर सकते हैं, आप अपने पसंद के भी फ्रूट ले सकते हैं। तो हमें इसे अच्छे से कर देना है मिक्स। मुझे यहाँ फ्रूट की गार्निशिंग करनी थी, इसके लिए मैंने फ्रूट अलग से थोड़े कट करके रख दिए हैं और इसके ऊपर मैं थोड़ी सी फ्रूट की गार्निशिंग करूँगी। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, पर ये देखने में भी और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। इससे देखने में अच्छा लगता है तो खाने में भी बहुत ही मज़ा आता है। तो तैयार है हमारा fruit salad. तो इस Ramzan ज़रूर इसे ट्राई करें। आपने बहुत ही मीठा कुछ खाया होगा तो एक बार इसे भी ज़रूर ट्राई करें। तो चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।